मैम, मेरा नाम गुरविंदर कौर है। हमारी शादी को दो साल हो चुके हैं। हम अभी बच्चे के लिए ट्राई कर रहे हैं, पर एक समस्या आ रही है। पहले मुझे मेंसेस चार पाँच दिन खुलकर आते थे, मुझे पैड भी भर जाते। अभी मुझे डेट थोड़ी कम आ रही है, दो दिन आती है, पैड भी नहीं पूरा भरता है। अभी मैं क्या करूँ इसका?
ठीक है गुरविंदर, अब मैं तुम्हें पहले समझाती हूँ कि नॉर्मल डेट हमारी या नॉर्मल मेंस्ट्रुअल साइकिल कैसे होती है, नॉर्मल क्या है, एबनॉर्मल क्या है, और फिर हम उसमें डिटेल में जाएंगे। देखो, एक नॉर्मल औरत को पीरियड आते हैं 21 दिन से लेके 35 दिन तक, 21 से 35 डेज़ का नॉर्मल साइकिल होता है, और पीरियड का फ्लो होता है 2 से 7 दिन का। तो अगर किसी को मेंसेस कम आए, कम यानी दिन कम हो ब्लीडिंग के, दो तरीके होते हैं मेंसेस कम आना या डेट कम आना जिसको हम कहते हैं। एक तो तुम्हारे दिन कम हो गए हैं, जैसे तुमने बोला तुम्हें पहले 5-6 दिन आते थे, अभी तुम्हें 2 दिन आते, तो 2 दिन या 2 दिन से कम फ्लो होना एक ये कारण, एक ये होता है तरीका कि मेंसेस कम आ रहे हैं मुझे, या एक होता है जब कम पैड भरे, फ्लो कम है, आपका एक पैड भी नहीं भर रहा है पूरे दिन में, है ना, सिर्फ दाग दाग लगे जाता है। तो ये दो तरीके होते हैं जिसमें हम बताते हैं कि पीरियड्स कम आ रहे हैं हमें।
मैम, ये तो सही बात है, पर मुझे डेट बहुत कम आ रही है, इसका भी क्या कारण हो सकता है?
बिल्कुल, मैं तुम्हें ना अभी पहले इसके कारण बताती हूँ। एक तो होता है नॉर्मल फिजियोलॉजिकल कारण, यानी कि नॉर्मली किसी औरत को पीरियड्स कम आने चाहिए कुछ कारणों वर्ष। एक तो अगर पेशेंट की या फिर औरत की एज है टीनेज में, यानी 18 साल से कम है, उसको डेट अभी शुरू हुई है, कुछ साल ही हुए हैं ना जब लड़कियों की डेट शुरू होती है, तो मेंसेस एडजस्ट हो रहे हैं अभी, क्योंकि हार्मोन्स अभी बिल्ड होने शुरू हो गए, ओवरी अभी काम करना शुरू हो गई पर पूरी काम नहीं कर रही अच्छी तरह से, पूरे हार्मोन्स अभी हमारे बैलेंस में नहीं आए, तो मेंसेस उस लड़कियों को कम आ सकते हैं 18 साल की कम उम्र में। अगर यही चीज़ 40 साल की ज़्यादा उम्र में होता है, हमें पता है पेशेंट पेरीमेनोपॉजल यानी कुछ सालों में मेंसेस सूखने वाले, तो इस केस में भी मेंसेस कम आना नेचुरल है। तो ये दो कारण में कोई बीमारी नहीं है, ये नेचुरल कारण है। फिर अगर पेशेंट स्तनमा, स्तनपान कर रही है, डिलीवरी हुई है और बच्चे को दूध पिला रही है, तो भी पीरियड कम आ सकते हैं। अगर पेशेंट की सफाई हुई है, डीएनसी हुई है, डीएनसी होने के बाद एक दो साइकिल पीरियड थोड़ी कम आती है, क्योंकि बच्चेदानी की तय खरोची जाती है ना, तो बच्चेदानी की लाइनिंग कम आएगी ऑब्वियसली, तो फ्लो कम आएगा उसका। फिर अगर पेशेंट ओसी पिल्स पे, ओसी पिल्स यानी कि गर्भ निरोधक गोलियां, अगर पेशेंट गर्भ निरोधक गोलियां खा रहे, गर्भ निरोधक गोलियों में हार्मोन्स होते हैं जिस करके थोड़ा फ्लो कम हो जाता है, और वो भी नॉर्मल है, कोई बड़ी बात नहीं। गर्भ निरोधक इंजेक्शंस लगाए हैं पेशेंट ने तो भी उनको फ्लो कम आ सकता है। ये तो नॉर्मल कारण है जिसकी वजह से ब्लड फ्लो कम होता है या पीरियड का फ्लो या डेट का फ्लो कम आ सकता है, डेट कम दिन के लिए आ सकती है। अभी प्रॉब्लमेटिक कारण क्या है जिसके लिए हमें treatment करने की ज़रूरत है, जिसके लिए हमें कारण जानने की ज़रूरत है, जिसके लिए हमें इन्वेस्टिगेशन करने की ज़रूरत है, वो तो है कि अगर पेशेंट को पीसीओडी है, यानी कि अंडेदानी में हार्मोन्स ठीक से काम नहीं कर रहे, दानेदार अंडेदानी है, उसको पीरियड्स चढ़ चढ़ के आ रहे हैं, फेस पे बाल आ रहे हैं, एक्ने है, है ना, पिंपल आ रहे हैं फेस में, ऐसे पेशेंट जिनको पीसीओडी है इनमें भी कम मात्रा में ब्लीडिंग होती है, ब्लीडिंग चढ़ के भी होती है उनको, काफ़ी दिन ऊपर होके भी आते हैं और फ्लो भी कम हो जाता है, कभी कभी दिन भी कम आती है ब्लीडिंग्स की। सेकेंड, अगर पेशेंट का वेट बहुत ज़्यादा गेन हो गया, बहुत मोटापा हो गया, ओबेसिटी में भी ब्लीडिंग कम आती है, पीरियड्स कम आ सकते हैं। कभी कभी sudden weight changes, suddenly weight कम हो गया, पेशेंट एथलीट है, बहुत वर्कआउट करी, बहुत एक्सरसाइज करी है, बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज, बहुत ज़्यादा वर्कआउट हम देखते हैं स्पोर्ट्समैन में भी कभी कभी मेंसेस कम आ जाते हैं या डेट कम आती है, तो ये भी एक कारण हो सकता है। थायराइड बहुत बड़ा हार्मोन का कारण है, बहुत बड़ा कारण है थायराइड। हमारा थायराइड अगर बढ़ता है तो भी हमारे मेंसेस या कम हो जाता है काफ़ी, तो भी हमारे मेंसेस उससे अफेक्ट होते हैं, मेंसेस का फ्लो कम हो सकता है। प्रोलैक्टिन नाम का एक हार्मोन है जिससे हमें दूधी में से दूध आना या स्तन में से दूध आना या पानी आना, ऐसे सिम्टम्स आते हैं। और अगर गैलेक्टोरिया जिसको कहा जाता है, और अगर ये प्रोलैक्टिन बढ़ा हुआ होगा तो भी मेंसेस कम आ सकते हैं। इसके अलावा कुछ कारण होते हैं जिसमें अगर पेशेंट को बच्चेदानी की टीबी होती है तो लाइनिंग अंदर की खराब हो जाती है, इस करके अंदर की इन्फेक्शन होती है, इस करके भी फ्लो कम होता है। एंडोमेट्राइटिस यानी बच्चेदानी के अंदर की तह की इन्फेक्शन, उस करके भी ब्लड फ्लो कम आ सकता है। बच्चेदानी की टीबी जैसे हमने कहा, वैसे ही अलग बैक्टीरिया की वजह से भी इन्फेक्शन हो सकते हैं जिसकी वजह से फ्लो कम आ सकता है पेशेंट को। तो और कभी-कभी पेशेंट बार-बार सफाइयाँ करता है, बच्चा नहीं चाहिए, कॉन्ट्रासेप्टिव नहीं यूज़ करे, कोई गर्भ निरोधक नहीं यूज़ करे, बार-बार हम सफाई करते हैं, सफाइयाँ कराने की वजह से बच्चेदानी के अंदर की तह डिस्ट्रॉय हो जाती है, जिसकी वजह से भी फ्लो कम आता है। एक एशरमैन सिंड्रोम नाम की एक चीज़ होती है जिसको हम बोलते हैं कि अंदर बच्चेदानी के अंदर बिल्कुल बच्चेदानी बंद सी हो जाती है, अंदर एडिशंस बनते हैं, अंदर बैंड से बन जाते हैं, बच्चेदानी के अंदर जगह ही नहीं बची है कि फ्लो अच्छा आ जाए, तो इसकी वजह से भी ये कुछ कारण है जिसकी वजह से फ्लो कम आना या मेंसेस कम हो सकते हैं। और एक इंपॉर्टेंट कारण एक और है जो है स्ट्रेस। फिजिकल स्ट्रेस हो सकता है या मेंटल स्ट्रेस। हमें सपोज एग्जाम है हमारी या हमें किसी चीज़ का टेंशन है, तो हम टेंशन करके भी या स्ट्रेस करके भी हमारे मेंसेस का फ्लो कम हो जाता है या मेंसेस कम होते हैं, कम दिनों के लिए आते हैं। या फिजिकल स्ट्रेस, हम बहुत ज़्यादा वर्कआउट करें, बहुत ज़्यादा काम करें, हम बहुत ही ज़्यादा हेक्टिक हमारा काम है, बहुत ज़्यादा हम बिजी हो रहे हैं हमारे काम में फिजिकली मेंटली, ये दो बहुत मुख्य कारण है जिसकी वजह से मेंसेस हमारे कम आ सकते हैं। कभी-कभी हमें फीवर है, फिजिकल स्ट्रेस में हम फीवर को भी जिम्मेदार मानते हैं, हमें फीवर हो जाता है, हम बीमार पड़ जाते हैं, ये भी फिजिकल स्ट्रेस है ना, तो बीमारी में भी कभी-कभी ब्लड फ्लो हमारा कम हो जाता है या मेंसेस कम होते हैं। कुछ दवाइयाँ हैं जिनका हमारे यूट्रस और ओवरी पे असर होता है, कोई पेशेंट्स है जो लंबी दवाइयाँ खा रहे हैं कोई बीमारियों के लिए, तो उन दवाइयों की वजह से भी फ्लो कम आ सकता है या मेंसेस कम आ सकते हैं।
ओके मैम, अभी मैं क्या टेस्ट कराऊं? मुझे कैसे पता चलेगा कि मेरे डेट कम आने का क्या कारण है? अभी मैं क्या इलाज कराऊं इसका?
ज़रूर हम तुम्हारा ये कारण जानने के लिए इन्वेस्टिगेशन करेंगे।
किसी को भी अगर मेंसेस का फ्लो कम हो रहा है या ब्लीडिंग कम हो रही है तो उसने जांचें ज़रूर करानी चाहिए, ठीक है। तो हम हमारे आपके कुछ ब्लड टेस्ट करेंगे जिसमें पता चलेगा आपका खून कितने ग्राम है, आपके हार्मोन्स कैसे हैं, थायराइड प्रोलैक्टिन करेंगे ये हम टेस्ट। उसके अलावा आपके F S H L H के हार्मोन्स करेंगे देखने के लिए आपको पी सी ओ डी की शंका आती है कि नहीं आती है, या उसमें प्रीमेच्योर ओवेरियन फेलियर यानी अंडेदानी कम काम करने लग गई है क्या, ऐसे तो नहीं है प्रॉब्लम, वो हम टेस्ट करके देखेंगे। उसके अलावा अगर हमें ज़रूरत पड़ेगी डेफिनेटली स्कैन की, अल्ट्रासाउंड की। अल्ट्रासाउंड में हमें पता चलेगा कि यूट्रस कैसा है, लाइनिंग कैसे दिख रही है उसमें, ओवरीज कैसे है आपकी, ओवरऑल एक अल्ट्रासाउंड पे भी हमें आइडिया आ जाती है। उसके अलावा अगर हमें लगा कि कोई नॉर्मल कारण नहीं मिल रहा और हमें और कारण जानने की ज़रूरत है तो हम आपके मासिक का या डेट का फर्स्ट या सेकेंड डे का ब्लड लेते हैं टीबी टेस्ट करने के लिए, या फिर बेहोश करके अंदर से एंडोमेट्रियल बायोप्सी लेके टीबी की जांच के लिए भी भेजते हैं देखने के लिए बच्चेदानी का टीबी तो नहीं है, या बच्चेदानी के अंदर की इन्फेक्शन हमें देखनी है अगर, या हमें कोई शक लग रहा है आपका कि ये टेस्ट हमें कराने ज़रूरी है, जो होते हैं हिस्टेरोस्कोपी, अंदर से दूरबीन डाल के हम अंदर की लाइनिंग देखते हैं सही लग रही कि नहीं लग रही है, अंदर एडिशंस है, अंदर बहुत सारे बैंड्स है, पर्दे पर्दे बने हुए कि हमें इसको ऑपरेट करके काटने पड़ेंगे, क्या पता इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा है, बहुत रेड है अंदर से, एंडोमेट्रियोटिक स्पॉट्स है अंदर, ये सब कारण जानने के लिए हम हिस्टेरोस्कोपी करेंगे। बेसिकली खून जांचें जिसमें आपके हार्मोन्स की जांचें होंगी, आपके खून कितने ग्राम में देखा जाएगा, ठीक है। उसके अलावा अल्ट्रासाउंड किया जाएगा, और अगर हमें ज़रूरत पड़ी तो हायर टेस्ट होते हैं जिसको हम हिस्टेरोस्कोपी बोलते हैं, अंदर से डालने वाली दूरबीन, जिससे हमें दूरबीन जांच करके बच्चेदानी अंदर से चेक करते हैं। और अगर ज़रूरत पड़ी तो बायोप्सी लेके टीबी की जांच के लिए भेजी जाएगी, या बाकी इन्फेक्शन वगैरह होगा उस हिसाब से हम उसको ट्रीट करेंगे। अभी हमें जो कारण मिलता है उसकी treatment दी जाएगी। अगर हमें कारण मिला कि आपके हार्मोन्स ठीक नहीं है, थायराइड है या प्रोलैक्टिन है, तो इसका आराम से इलाज हो जाता है आपको हार्मोन्स की दवाई देके। उसके अलावा अगर हमें लगा आपको पीसीओडी है तो हम पीसीओडी का इलाज आपको दे देते हैं, या हार्मोन चेंजेस आपको बताते हैं करने के लिए। अगर हमें लगा आपका बहुत वेट गेन हुआ है, सबसे इंपॉर्टेंट जो आपको बताएंगे लाइफस्टाइल चेंजेस, यानी आपने वेट लॉस करना है और आपने रेगुलर एक्सरसाइज रखनी है। रेगुलर एक्सरसाइज रखने से हमें वैसे ही बहुत फ़ायदा होता है। एक regular normal type of exercise, over working नहीं, ज़्यादा फिजिकल स्ट्रेस नहीं, एक्सर्शन बहुत ज़्यादा नहीं, पर एक नॉर्मल लेवल ऑफ एक्सरसाइज रोज़ करो। अच्छा डाइट लो जिसमें फास्ट फूड वगैरह ना हो, जिसमें ऐसी तली चीज़ें ना हो, है ना, ये चीज़ें ना हो जिससे हमें ओबेसिटी हो जाए या मोटापा हो जाए। नॉर्मल अच्छा डाइट लो जिसमें फ्रूट्स वेजिटेबल्स अच्छी मात्रा में हो, कार्बोहाइड्रेट थोड़ा कम मात्रा में हो, शुगर कम मात्रा में हो, ये डाइट हम लें। फिर अगर हमें लगता है कि आपको कोई और प्रॉब्लम है, यानी कि एंडोमेट्रियम में टीबी आ जाती है अगर टेस्ट में, तो आपके टीबी का इलाज दिया जाएगा। अगर हमें लगा कि अंदर आपके पर्दे बने हुए हैं हिस्टेरोस्कोपी पे, तो पर्दे काटने का या एडिजियोलाइसिस का इलाज होगा। तो हर चीज़ का इलाज है, जैसे हमें कारण मिलेगा हम इलाज देंगे। अगर हमें कोई मेजर कारण नहीं मिलता तो हमारे पास हार्मोन्स होते हैं, जो हार्मोन की हमें कमी लगती है आपके शरीर में, वो हम आपको हार्मोन की टैबलेट्स देते हैं तीन से छः महीने तक, और उससे ट्राई करते हैं कि आपका फ्लो हम बढ़ाएं, और काफ़ी पेशेंट्स को इससे फ़र्क पड़ जाता है। सिंपल हॉर्मोन्स की टैबलेट से ही और डाइटरी चेंजेस और रेगुलर एक्सरसाइज से ही काफ़ी पेशेंट्स को फ़र्क पड़ता है और फिर उसके बाद आप अपनी नेचुरल प्रेगनेंसी प्लान कर सकते हो। अभी गुरविंदर, आई एम श्योर कि तुम्हें समझ आ गया होगा कि मेंसेस कम आने का क्या कारण हो सकता है और इसका हल ढूंढना कितना आसान है, कोई मुश्किल है नहीं। तो तुम्हें स्ट्रेस लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, अपना इलाज कराओ और आप जल्द से जल्द बच्चा प्लान करो।